हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki saheli Suman में। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पीरियड मिस होने से पहले ही आप अपनी प्रेगनेंसी को कैसे कंफर्म कर सकते हैं। पीरियड मिस होते ही गर्भ धारण करने की कोशिश कर रही कोई भी महिला तुरंत अपना प्रेगनेंसी टेस्ट करती है। आमतौर पर पीरियड्स का मिस होना प्रेगनेंसी का संकेत माना जाता है। एग और स्पर्म के फर्टिलाइज की प्रक्रिया पूरी होने के बाद फर्टिलाइज एग यूट्रस में इम्प्लांट हो जाता है और इस प्रोसेस के पूरे होते ही आप गर्भ धारण कर लेते हैं। जैसे ही आपका गर्भ ठहरता है, आपके पीरियड्स आने बंद हो जाते हैं। लेकिन प्रेगनेंसी से रिलेटेड सभी चीज़ें आपका पीरियड मिस होने से पहले ही पूरी हो जाती है। ऐसे में आपके मन में ये सवाल ज़रूर आ सकता है कि आप पीरियड मिस होने से पहले ही अपनी प्रेगनेंसी के बारे में कैसे पता लगा सकते हैं, अपनी प्रेगनेंसी को कैसे कंफर्म कर सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि प्रेगनेंसी की शुरुआत में पीरियड्स मिस होने के अलावा भी प्रेगनेंसी की काफ़ी लक्षण और संकेत मौजूद है, जिनकी हेल्प से आप प्रेग्नेंट है या नहीं इस बात का आसानी से पता लगा सकते हैं। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। वीडियो अगर आप लोगों को यूजफुल लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। पहला संकेत है थकान। प्रेगनेंसी की शुरुआत के समय में महिलाओं को काफ़ी थकान महसूस होती है। इस दौरान शारीरिक, मानसिक हार्मोन में बदलाव होते हैं, जिस कारण इस समस्या का सामना करना पड़ता है। दूसरा है ब्रेस्ट में बदलाव। प्रेगनेंसी के शुरुआती हफ्तों में महिलाओं के ब्रेस्ट साइज, शेप में बदलाव नजर आ सकते हैं। इस दौरान महिलाओं को अपने ब्रेस्ट हैवी, टेंडर और उनमें सूजन महसूस हो सकती है, जो प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम यानी कि पीएमएस के लक्षणों जैसा हो सकता है। आमतौर पर रेगुलर पीरियड के दौरान महिलाओं के निप्पल का कलर डार्क नहीं होता और ना ही ब्रेस्ट के साइज में कोई अंतर आता है, लेकिन प्रेगनेंसी के दौरान ऐसा होता है। अगला जो लक्षण है वो स्पॉटिंग या फिर क्रैम्प्स। प्रेगनेंसी के शुरुआती समय में महिलाओं को स्पॉटिंग होती है, इसे इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग भी कहा जाता है। यह हल्की गुलाबी या ब्राउन कलर की हो सकती है और आपके पीरियड शुरू होने के एक या दो हफ्ते पहले दिखाई दे सकती है। ये होने पर महिलाओं को घबराना नहीं है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि फर्टिलाइज एग खुद को गर्भाशय की लाइनिंग से जोड़ता है, जिसके कारण क्रैम्प्स या फिर हल्की ब्लीडिंग हो सकती है। अगला लक्षण है पेट फूलना। जब महिला गर्भ धारण कर लेती है तो उसको अपना पेट फूला और टाइट सा महसूस होने लगेगा। गैस की समस्या के साथ साथ डकार भी बहुत आती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्भावस्था के समय महिलाओं के शरीर में हार्मोन में कुछ परिवर्तन होते हैं और कुछ नए हार्मोन्स में वृद्धि होने लगती है, तो ये समस्या होती है। अगला लक्षण है शरीर का तापमान बढ़ना। प्रेगनेंसी में शरीर का तापमान इसलिए बढ़ता है क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान महिला के शरीर में प्रोजेस्टेरोन नामक हार्मोन्स की अधिकता होती है, जिससे शरीर का तापमान बढ़ जाता है। अगला है गर्भ धारण के बाद महिलाओं में मूड स्विंग होने लगता है, क्योंकि प्रेगनेंसी में महिलाओं के शरीर में कई तरह के हार्मोन्स बनते हैं, इसीलिए शरीर में कई तरह के बदलाव होते हैं, जैसे कि मूड में उतार चढ़ाव होगा। इससे महिला कभी दुखी महसूस करेगी तो कभी अत्यधिक खुश दिखाई देगी और कभी कुछ खाने का मन होगा और हो सकता है कि 10 मिनट के बाद में उसका वो खाने का मन ना करे। अक्सर सभी महिलाओं में उनकी गर्भावस्था के समय व्यवहार में बदलाव काफ़ी आम बात है। अगला लक्षण है सर दर्द।
प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों में आपके साथ सर दर्द की समस्या हो सकती है और काफ़ी थकान महसूस होगी, क्योंकि प्रेगनेंसी में ब्लड सर्कुलेशन यानी रक्त प्रवाह ज़्यादा होता है और हार्मोन्स का स्तर भी बढ़ता है, इसलिए ये सब समस्याएं आती हैं। अगला है यूरिन यानी पेशाब का जल्दी जल्दी आना। यूरिन का बार बार आना प्रेगनेंसी का एक मुख्य लक्षण है। ये लक्षण ज़्यादातर महिलाओं को गर्भावस्था में होता है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्भावस्था के दौरान आपके शरीर में ब्लड सर्कुलेशन यानी रक्त प्रवाह बढ़ जाता है, जिससे आपकी किडनी अधिक मात्रा में तरल पदार्थ निकालने लगती है, इसलिए महिलाओं को इस समस्या का सामना करना पड़ता है।
तो जब कोई महिला प्रेगनेंसी प्लान करती है और उसके पीरियड्स मिस होने के साथ साथ वीडियो में बताए गए कुछ लक्षण भी दिखते हैं तो आपको एक या दो दिन तक ये लक्षण देखना है और अगर ये रोज़ हो रहे हैं तो हो सकता है आपके लिए कोई गुड न्यूज़ हो सकती है। सो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। मैं आशा करती हूँ मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलते हो नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।